दिलीना पूर्व मुक्य मंद्री शिरादिक्षित ना पूतरा ने कॉंग्रेस नेता संधीब दिकषित गुजरात न प्रवासे चम्डवाद मा प्रेस कॉंफरेंस से समभूधित करता आमादमी पार्टी पर शिक्षण स्वास्त्याने रोजगारी ना मुद्दा पर आकरा प्रहार करया हता संदिप दिख्षित आमादमी पार्टी शिक्षण मौडल ने निश्वर गणावता कहिऊ गे राजमा आट वर्ष माँ नवी सरकारी शालापन बनावामा नथी आवी अने सरकारी शालामा बालकों नी संक्यापन वद्वानी चग्याई घटी छे तो राजमा आमादमी पार्टी ए कोई नवी होस्पिटल नथी बनावी महला क्लिनिक चोकस्ती सारो विचार छे परन्तु तेमा कोई मोटी सुवीदा न थी आपाती ज्यारे दिल्ली मा कॉंग्रेस ने सरकार हती त्यारे दरेक व्यक्तिये 25 व्यक्तिये एक बेरोजगार हतो जे वधी अत्यारे 10 व्यक्तिये एक थाई गयो छे दर्शावेच चे के आम आदमी पार्टी तमाम मोर्चे निश्वर्चे साथे गुजरात नलोकों ने अप्रिल करता कहीं कि केजरिवालना मोहमा न आवी जता दिल्ली में जब कॉंग्रेस की सरकार 1998 में आई थी तो हमारे याँ 64% बच्चे बारवी में पास हुआ करते थे ये 2014 तक बढ़कर 89% पहुँच गए मरलब समझ लिजी आप 15 साल में करीब 25-26% के करीब रिजल्ट बढ़ा और वही अगर रिजल्ट बढ़ता चला जाता कोई भी सरकार आती तो 6-7% तो बढ़ना ही था आज 96% है तो इसमें मॉडल क्या है मुझे नहीं समझ में आता है बारवी में अलतता स्कूल में तो हम बच्चे रिजल्ट के लिए बेजते हैं अगर कॉंग्रे सरकार होती कोई सरकार भी ना होती तो बारवी में यही रिजल्ट आता और इसलिए मैं कहता हूँ यह जो 6-7% प्रावी में दोहदार तेरा चौदा में जब कांग्रेस की आखरी सरकार थी तो टोटल बच्चे दो दिल्ली सरकार के स्कूलों में पढ़ा करते थी वो थे 16,20,000 16,20,000 पिछले साल तक दिल्ली में टोटल बच्चे पढ़ने वाले सरकारी स्कूल में थे केवल 15,20,000 और इस साल जो कोविद के कारण जब जब ज़्यादा बच्चे बढ़े सरकारी स्कूलों में तो भी 16,10,000 हैं आठ साल में आवादी बढ़े हैं दिल्ली की दिल्ली में पढ़ने वाले बच्चे बढ़े हैं और बच्चे कम कैसे हो गए सरकारी स्कूलों में ये मैं सवाल पूछना चाहता हूं और अगर कॉंगरेस की सरकार में 15 साल में 8,00,000,000 से 16,00,000 बच्चे गए थे अगर उसी रेट में बच्चे बढ़ रहे होते न तो आज 21 से 22,00,000 बच्चे होते दिल्ली सरकार के स्कूलों में मैं सवाल पूछना चाहता हूं ये 5 ये 6,00,000 बच्चे गए कहां भी अगर दि स्कूलों में गए